अगर आप अपनी गर्लफ्रेंड से ट्रूली लव करते हैं और आपकी गर्लफ्रेंड भी आपसे सच्चा वाला प्यार करती है और आपको अपने घर पे मिलने के लिए बुलाती है ये बोल करके कि घर पे कोई भी नहीं है। सो गाइज मैं यही कहूँगा कि आपको खास करके उसके घर पे मिलने जाने का रिस्क तो नहीं लेना चाहिए, क्योंकि सबको ना अपनी वाली सबसे अलग ही लगती है, लेकिन पता तब चलता है जब वो उसका शिकार हो जाता है। सो एक ऐसा ही डिस्टर्बिंग केस सामने आता है 2024 25 फरवरी को, जहां पर एक प्रेमिका अपने प्रेमी को कॉल करके ये बोल करके घर पे बुला लेती है कि घर पे कोई भी नहीं है। एंड then जब वो प्रेमी अपनी प्रेमिका से उसके घर पे मिलने के लिए चला जाता है तो घर पे मौजूद उसका भाई और उसका पिता मिल करके उस प्रेमी के सर और धड़ को अलग-अलग करके अलग-अलग जगहों पर फेंक देते हैं। लेकिन जब मैं इस घटना के बारे में और रिसर्च कर रहा था तो मेरे सामने एक और प्रेम कहानी आती है। लिटरली गाइज आप यकीन नहीं करोगे, इसे जानने के बाद मैं अंदर से रो गया, बस आंसू आना ही बाकी रह गया था। और ये घटना भी 2024 25 फरवरी को ही घटा, यानी कि सेम डे और same reason, love. So guys आज मैं आप सभी के साथ तीन ऐसे केस डिस्कस करने वाला हूं जो कि आप सभी के दिमाग की नसें खोलकर रख देंगी। मैं ये नहीं कहूंगा गाइज कि आप लाइक करो, सब्सक्राइब करो, लेकिन प्लीज आप इन तीनों घटनाओं को ध्यान से सुनो और समझो और देखो कि यार देश दुनिया में चल क्या रहा है, ताकि आप में से कोई भी भाई बहन माँ बाप इसके शिकार ना हो। माँ बाप वर्ड मैं यहाँ पे इसलिए यूज कर रहा हूँ क्योंकि इन तीनों घटनाओं में से एक घटना के अंदर बेचारी बेकसूर माँ भी इसका शिकार हो जाती है, जो कि आपके सच में यार यहाँ पे हर्ट करने वाला है, मतलब क्या ही बताऊं। सो आओ फिर शुरू से शुरू करते हैं और जानते हैं देश दुनिया की डार्क रियलिटी। ओके, तो सबसे पहली घटना है उत्तर प्रदेश के पौरौली गांव की, जहां पर एक सचिन नाम का लड़का रहा करता था जिसकी उम्र लगभग 20 साल की थी और वो उसी गांव में रह रही एक नीतू नाम की लड़की जिसकी उम्र भी लगभग 20 साल थी और वो दोनों पिछले 2 साल से रिलेशनशिप में थे। अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि अगर एक ही गांव में 2 सालों से रिलेशनशिप में कोई हो और गांव वालों को और उसके घर वालों को पता ना चले, तो उनके घर वालों को भी पता चल चुका था कि ये दोनों पिछले 2 सालों से रिलेशन में है। अब दोनों ने अपने अपने बच्चों को समझाने की कोशिश की, देखो ये एक ही गांव है और ये तुम दोनों का रिश्ता सही नहीं है। खैर उन दोनों को समझाने के बाद भी वो दोनों नहीं समझते हैं। और गाइज ये इतना आसान भी नहीं होता कि कोई पिछले 2 सालों से रिलेशन में हो और उन्हें कोई पुचकार के बोल दे कि बेटा उससे मत मिलो तो वो मिलना बंद कर देगा। ये बात आप अच्छे से समझ सकते हैं अगर आप रिलेशनशिप में हैं तो। प्लीज मुझे कमेंट करके बताओ मैं सही कह रहा हूं ना। अब देखो वो दोनों तो समझते नहीं है, अब वो छिप छिपा कर मिलना शुरू कर देते हैं, लोगों की नज़रों से छिप कर मिलते हैं, बातें करते हैं, ये सिलसिला चलता रहता है। लेकिन एक समय आता है जो कि 2024 जनवरी का महीना, सुबह के 4:30 बजे, जब नीतू अपने घर के बाहर खड़ी होती है और सचिन उससे मिलने के लिए चला जाता है। उन दोनों को तो ये लग रहा था ना कि अभी पूरा गांव सो रहा है और हमारे पेरेंट्स भी सो रहे हैं, किसी को क्या ही पता चलेगा। लेकिन अनलकीली नीतू के घर वाले जग जाते हैं और उनको मिलते हुए देख लेते हैं। अब उनका पूरा परिवार उनके पीछे पड़ जाता है, दोनों को बहुत मारते हैं और नीतू के पिता, जिसका नाम महेश बताया गया है, वो घर में रखे फावड़े से दोनों का काम तमाम करके खुद फावड़े को लेकर के स्थानीय थाने चले जाते हैं और खुद को सरेंडर कर देते हैं। I know ये सुनकर आपको थोड़ा अजीब लग रहा होगा, भाई ये क्या सुनने को मिल रहा है। देखो ये आज की सच्चाई है जो कि कलयुग में ये बढ़ता ही चला जाएगा। अब आप में से ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो कि कानून व्यवस्था के ऊपर सवाल खड़ा करेंगे कि यार कानून में ना इसको लेकर बहुत ही सख्त सजा नहीं है। देखो आपकी बात भी सही है, सख्त सजा होनी चाहिए, लेकिन मेरे ओपिनियन के हिसाब से जहां तक मैं सोच पा रहा हूं कि सख्त सजा होने से ये थोड़ा कम हो सकता है, लेकिन खत्म नहीं हो सकता। देखो किसी इंसान ने अगर सोच ही रखा है कि मैं इसको मार करके खुद मरने को तैयार हूं, तो वहां पे कानून क्या ही करेगा, क्योंकि ऑलरेडी वो खुद मरने के लिए तैयार है। तो जैसा कि इसने खुद को सरेंडर किया, वैसे आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, आपका क्या ओपिनियन है, प्लीज यार कमेंट करके बताओ। सो गाइज अब जो आपको घटना बताने जा रहा हूं वो सच में आपको अंदर से हर्ट करने वाला है, because एक लड़की यानी कि एक प्रेमिका अपने प्रेमी को रात के टाइम पे घर पे बुलाती है और वो प्रेमिका अपनी मां को प्रेमी के साथ मिल करके जान से मार देते हैं। इतना ही नहीं, वो लड़की एक ऐसा चक्रव्यूह रचती है जिसमें कि वो अपने पहले पिता को फंसाती है। सारा ब्लेम उसके पिता पे चला जाता है कि उसी ने अपनी वाइफ को मारा है। ये घटना है हरियाणा के ढानी गांव की, जो कि 2024 25 फरवरी को घटा और इस घटना में मुख्य तीन किरदार होते हैं, अमनदीप कौर, उसकी मां रानी और उसका बॉयफ्रेंड संदीप। संदीप एक रिपेयरिंग मिस्त्री का काम करता है। अमनदीप कौर और संदीप दोनों रिलेशनशिप में होते हैं, जिसका पता उसकी मां रानी को होता है और इसी बात से परेशान होकर के वो हमेशा से ही इन दोनों के बीच में आया करती थी, दोनों को ही मिलने से मना करती है और अपनी बेटी को समझाती है कि तुम्हें उससे नहीं मिलना चाहिए। हालांकि अमनदीप कौर के पिता विक्रमजीत को उनके रिलेशन के बारे में नहीं पता था और इसलिए हमेशा से ही सिर्फ उसकी मां ही उसके रिलेशन के बीच में आती है और उसे मिलने से मना करती है। लेकिन जब एक दिन उसके पिता विक्रमजीत गुरुग्राम गए होते हैं तो अमनदीप कौर और उसकी मां रानी और उसके छोटे भाई बहन ही घर पे रह जाते हैं। तो अमनदीप कौर संदीप के साथ मिल करके एक प्लान बनाते हैं कि तुम रात में मुझे मिलने के लिए आना। लेकिन अमनदीप कौर को डर था कि जब ये सो जाएंगे हो सकता है फिर जग भी जाएं, तो इसलिए संदीप से वो नींद की गोलियां मंगवाती है और नींद की गोलियां मंगवाने के बाद वो चाय बना करके अपने छोटे भाई बहनों को और अपनी मां को भी पिला देती है। और अब हो जाती है रात और गहरी नींद में सोने के बाद अमनदीप कौर संदीप को कॉल करके घर पे बुला लेती है। लेकिन इसी बीच उसकी मां रानी की आंख खुल जाती है। I don't know कैसे, I think हो सकता है कि उसकी मां रानी को पहले से ही शक था कि इस चाय में नींद की गोली है और उसने चाय पीने का नाटक किया हो और फिर बाद में गहरी नींद में सोने का नाटक किया हो। अब जैसे ही उसकी नींद खुल जाती है तो वो दोनों को देख लेती है एक ही साथ एक ही रूम में, और जिसके बाद वो गुस्से में आकर के संदीप को एक थप्पड़ लगाती है और दोनों में फिर कहा सुनी होनी शुरू हो जाती है। और इसी कहा सुनी के दौरान दोनों में इतनी बात विवाद बढ़ जाती है कि संदीप पास में रखी एक ईंट उठा करके रानी के सर पे दे मारता है और फिर उसके मुंह पे मारता है, जिसके बाद वो काफ़ी ज़्यादा घायल हो जाती है और मौके पर ही रानी की वहां पे मौत हो जाती है। ये देखने के बाद अमनदीप कौर और उसका बॉयफ्रेंड संदीप काफ़ी ज़्यादा घबरा जाते हैं और हफड़ा दफड़ी में उन्हें कुछ भी नहीं सूझता है। तो रानी के गले में पहले वो चुन्नी लपेटते हैं और चुन्नी लपेट करके उसे घसीटते हुए घर से बाहर लाके ईंटों में फेंक देते हैं और घर में जा करके सारा सामान ऐसे बिखेरते हैं जिससे कि लोगों को देखने में ये लगे कि घर में लूटपाट करने के लिए कुछ लोग घुसे थे और उसी ने रानी को मारा है। और ये सब करने के बाद अमनदीप कौर संदीप अपने बॉयफ्रेंड को भगा देती है और उसके बाद वो खुद नींद की गोलियां खा करके सो जाती है। और जब अगली सुबह होती है तो अमनदीप कौर रोना धोना शुरू कर देती है और जोर जोर से रो रो करके अपने आसपास के लोगों को इकट्ठा करती है और उन लोगों को ये विश्वास दिलाने की कोशिश में होती है कि देखो हमारे घर में रात के टाइम पे जब हम सो रहे थे तो लूटपाट करने के लिए कुछ लोग घुसे और वही लोग मेरी माँ को मार करके भी चले गए। और इसी बीच दौरान वो अपने छोटे भाई बहनों से कॉल करवाती है अपने पिता को और सब कुछ बता देती है, मतलब वो खुद से कॉल करके नहीं बताती है। और जब ये खबर पुलिस वालों तक पहुंचती है और पुलिस वाले इसकी छानबीन करना शुरू करते हैं, लेकिन जब तक वो अमनदीप कौर का बयान लेते और अमनदीप कौर एक झूठी कहानी बताती ये कि घर में लूटपाट करने के लिए कुछ लोग घुसे थे और हम सोए रह गए और वही लोग मेरी मां को मार करके गए हैं। ये कहानी सुनने सुनाने से पहले ही उसका मामा यानी कि अमनदीप कौर का मामा मक्खन, मृतक का भाई, वो ये शिकायत दर्ज करवा देता है कि इसका हत्यारा कोई और नहीं बल्कि उसका खुद का हस्बैंड है, यानी कि विक्रमजीत अमनदीप कौर का पिता, जो कि गुरुग्राम गया हुआ था। अब देखो उसके खिलाफ शिकायत दर्ज करवा ही दी गई थी तो पुलिस वाले पहले उसी को पकड़ लेते हैं। पकड़ने के बाद जब पूछताछ के दौरान विक्रमजीत ये बताता है कि मैं उस समय के दौरान घर पे तो था ही नहीं, मैं तो गुरुग्राम गया हुआ था। अब ये बयान सुनने के बाद पुलिस वाले उसकी लोकेशन निकलवाते हैं कि क्या सच में उस दिन उस समय ये घर से बाहर था, तो लोकेशन में पता चलता है कि ये सच में गुरुग्राम के एक टोल प्लाजा पे मौजूद था। अब ये जानने के बाद पुलिस वालों का सारा शक चला जाता है अमनदीप कौर पे, क्योंकि घर पे वही मौजूद थी और उसके छोटे भाई बहन। अब उसको फिर पकड़ के लाया जाता है और उसके बाद शक के आधार पे उसे सख्ती से पेश आने के बाद अमनदीप कौर सारा सच बता देती है और फिर उसके बॉयफ्रेंड को भी पकड़ लिया जाता है और उसकी पेशी वगैरह की जाती है। यार सच में ऐसे केस सुनने के बाद मुझे बहुत ज़्यादा हर्ट होता है। मतलब चार दिन के रिलेशन के लिए वो लड़की अपने बॉयफ्रेंड के साथ मिलकर अपनी माँ को ही मार देती है, अपने सामने उसे मरता देखती है। देख लो भाई, यही है कलयुग और ये आज की सच्चाई है। कहीं पे कोई अपने माँ बाप को मार रहा है तो कहीं पे माँ बाप खुद अपने बच्चे को मार रहे हैं। लेकिन लेकिन अभी ये वीडियो खत्म नहीं हुआ है, क्योंकि जो 25 फरवरी को एक और घटना हुई थी वो बताना तो अभी बाकी है मेरे दोस्त, और वो सच में बहुत ज़्यादा वियर्ड है। और मेरी हर वीडियो का मकसद भी यही होता है कि देश दुनिया में हो रहे क्राइम को आपके सामने रखूं और आप उसे देखते हुए खुद को सेफ जोन में रखो। लेकिन मैं सच बता रहा हूँ यार, इस तरह की रिसर्च करने और वीडियो का सही आउटपुट देने तक बहुत ज़्यादा टाइम और एफर्ट्स लगते हैं। सो प्लीज़ यार उस टाइम और उस एफर्ट्स के लिए प्लीज़ एक लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करके यार बेल आइकन ऑन करो, बी सीरियस यार। तो ये घटना है उत्तर प्रदेश फतेहपुर की। दरअसल एक 19 साल का लड़का जिसका नाम होता है नरेंद्र सिंह और वो एक इब्राहिमपुर गांव का रहने वाला था, जो कि पास के ही गांव सिमोरी गांव में रह रही एक लड़की के साथ पिछले छह महीने से रिलेशन में था। दोनों ही आपस में मोबाइल पे बात किया करते थे, दोनों में ही छिप छिपा कर मिलना जुलना लगा रहता था। लेकिन आता है 2024 फरवरी का महीना, 25 तारीख शाम का समय, जब लड़की के पिता और भाई दावत खाने के लिए घर से बाहर गए होते हैं तो लड़की को ये एक मौका लगता है और लड़की अपने बॉयफ्रेंड नरेंद्र को कॉल करके ये बोलती है कि घर पे कोई नहीं है, मिलने के लिए आ जाओ। और नरेंद्र बिना कुछ सोचे समझे उस लड़की से उसके घर पे मिलने के लिए चला जाता है। अब दोनों घर पे अकेले होते हैं और समय बीतने के साथ जल्दी ही उसके पिता और भाई यानी कि सुमेर पटेल और उसका भाई बरजेश पटेल जल्दी ही घर वापस आ जाते हैं और उन दोनों को उस हालत में देख लेते हैं, जिसके बाद दोनों मिल करके नरेंद्र को बहुत मारते हैं और उसका गला दबा करके उसकी जान ले लेते हैं। इतना ही नहीं, दोनों मिलकर उसे बोरे में भर करके गांव से किलोमीटर दूर जंगली एरिया में ले जा करके पहले कुल्हाड़ी से उसका सर धड़ से अलग करते हैं और सर को कहीं और जगह पे फेंक देते हैं और धड़ को जंगलों में पत्तों से छिपा करके घर वापस लौट आते हैं। उन्होंने ऐसा इसलिए किया ताकि इसकी पहचान नहीं हो पाएगी और फिर हम पकड़े ही नहीं जाएंगे। अब ऐसे ही दो तीन दिन और बीत जाते हैं, यानी कि 25 फरवरी से 29 फरवरी आ जाता है। इसी बीच नरेंद्र के पिता ने उसके लापता होने की रिपोर्ट भी लिखवा दी थी। अब 29 फरवरी को उस जंगली एरिया में कुछ चरवाहे घूम रहे थे, तो उनमें से एक ने देखा कि पत्तों के बीच से किसी का पैर झांक रहा है और पत्ते हटाने के बाद वो लोग देखते हैं कि यहाँ पर तो एक बॉडी पड़ी है जिसका तो सर ही मौजूद नहीं है। फिर वो लोग पुलिस को इन्फॉर्म करते हैं, पुलिस मौके पे उस जगह पे आ जाती है और उसी जगह पे नरेंद्र का मोबाइल भी मिल जाता है। अब जैसा कि नरेंद्र के पिता ने कुछ दिन पहले ही नरेंद्र के लापता होने की रिपोर्ट लिखवाई थी, तो सबसे पहले उसके पिता को ही उसकी बॉडी दिखाई जाती है। तो उसका पिता देखते ही पहचान लेता है कि ये तो नरेंद्र है और वो फूट फूट कर रोने लग जाता है। पुलिस वाले नरेंद्र के पिता से पूछते हैं कि कहीं आपको किसी के ऊपर शक तो नहीं है कि उसी ने इसको मारा हो या फिर आपके बेटे की किसी से दुश्मनी तो नहीं थी। पिता इस बात को इनकार करता है कि किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी, मेरा बेटा बहुत ही होनहार था। लेकिन फिर नरेंद्र के पिता ने बताया कि मैंने एक बार नरेंद्र को किसी लड़की से बात करते हुए देखा था, पूछने पर उसने कहा कि मेरी एक दोस्त है। और उसके बाद पुलिस वालों ने नरेंद्र की कॉल डिटेल निकाली, जो कि लास्ट कॉल उसी लड़की से बात हुई थी। फिर लोकेशन को ट्रेस करते हुए उसके घर तक पुलिस वाले पहुंच जाते हैं। पुलिस वाले उस लड़की से सीधे पूछताछ करते हैं कि नरेंद्र इस दिन इस तारीख को तुम्हारे घर पे आया था तुमसे मिलने के लिए, अब नरेंद्र कहाँ है, वो लापता है। फिर उस लड़की ने पुलिस वाले को बताया कि हाँ, नरेंद्र उस रात मुझसे मिलने तो आया था, लेकिन मिलकर के वो जल्दी ही चला गया, यहाँ पे रुका ही नहीं। और उसके बाद फिर लड़की के पिता से यानी कि सुमेर पटेल से पूछताछ की जाती है। सुमेर पटेल बताता है कि मेरी बेटी का कोई फ्रेंड नहीं है और ना ही उस रात यहाँ पे कोई आया था। अब दोनों की बयान में जमीन आसमान का अंतर था, जिसके बाद पुलिस वालों को पूरा शक हो जाता है सुमेर पटेल यानी कि लड़की के पिता पे। अब शक के बुनियाद पे उसे उठा लिया जाता है और उससे फिर सख्ती से पूछताछ की जाती है। पूछताछ के दौरान उसका पिता ये बताता है कि आज से ठीक दो महीने पहले मुझे पता चला था कि मेरी बेटी किसी से बात करती है और जब मैंने अपनी बेटी से पूछा था तो उसने बताया था कि मेरा एक फ्रेंड है, इस गांव का रहने वाला है। मैंने उस समय बस उसको समझा दिया था कि तुम्हारा ये कोई भी दोस्त हो, कैसा भी हो, तुम्हें उससे बात नहीं करनी है, तुम्हें किसी भी तरीके का कोई रिश्ता उससे नहीं रखना है। उसे समझाने के बाद फिर मुझे लगा कि शायद वो किसी से बात नहीं करती है, लेकिन जब 25 फरवरी की शाम को जब मैं और मेरा बेटा दावत खाने के लिए घर से बाहर गए हुए थे तो मेरी पीठ पीछे मेरी ही बेटी अपने बॉयफ्रेंड को घर पे बुलाती है और जब हम घर वापस आते हैं तो हम उसे उस हालत में देखते हैं, जिसके बाद हमें गुस्सा आता है और नरेंद्र को पकड़ के बहुत मारते हैं। मैं और मेरा बेटा मिलकर उसे जान से मार देते हैं और उसे जंगल में ले जा करके सर उसका धड़ से अलग करके सर कहीं और फेंक देते हैं ताकि उसकी पहचान ना हो सके। और फिर इस तरीके से नरेंद्र का प्यार ही उसकी जान का कारण बन जाता है। खैर दोस्तों, अब मैं इसके बारे में और क्या ही कहूँ, आप सब खुद समझदार हैं कि मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सब में क्या मैसेज देना चाहता हूँ। बाकी अगर आप खुद अपनी जान से खेलना चाहते हैं तो मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट. बाकी अगर हाँ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो और उन लोगों के साथ शेयर करो यार जो मतलब छिप छिप कर मिलते हैं वगैरह वगैरह, ताकि वो थोड़ा अवेयर रहें और इन घटनाओं का शिकार ना हो सकें। वैसे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।